तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में एक बहुत ही ज़्यादा मस्त चैप्टर पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है हिजरत। जी हाँ, 12th class के उर्दू का जो चैप्टर नंबर 5 है, इसका नाम क्या है? हिजरत। और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग चैप्टर है क्योंकि इस चैप्टर में आप लोग बंजारों वगैरह के बारे में जानेंगे, किस तरह लोग हिजरत करते हैं। मतलब हिजरत का देखिए, हिजरत को इंग्लिश में कहा जाता है माइग्रेशन और हिंदी में कहा जाता है प्रवास या फिर स्थानांतरण, यानी कि एक जगह को छोड़कर दूसरे जगह चले जाना ही हिजरत कहलाता है। तो इसमें आप लोग हिजरत के बारे में जानेंगे। हमारे जो नबी है मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, उन्होंने भी हिजरत किया था शहर मक्का से शहर मदीना तक। और हम सभी इंसान हिजरत करते ही रहते हैं अपनी ज़िंदगी में। मैं भी हिजरत की हूँ, अपने घर को छोड़कर दूसरे जगह गई हूँ और फिर वापस अपने घर आई हूँ। तो हर इंसान अपनी ज़िंदगी में हिजरत करता है और कोई इंसान अपनी ज़िंदगी में हिजरत नहीं भी किया है, माइग्रेशन नहीं भी किया है, तो वो आखिरी हिजरत से नहीं बच सकता है। और आखिरी हिजरत क्या है वो मैं आप लोगों को बताऊंगी जब ये चैप्टर पढ़ाऊंगी। तो अभी थोड़ी देर के लिए इस चैप्टर को साइड में रखते हैं। और इस चैप्टर के जो राइटर हैं, लेखक, जिसको उर्दू में क्या कहा जाता है, मुसन्निफ़, तो इस चैप्टर के जो मुसन्निफ़ हैं उनके बारे में जितना भी डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया है उन सभी डिटेल्स को समझ लेते हैं। इतना तो आप लोगों को पता चल गया होगा कि हिजरत नाम का जो चैप्टर है ये एक इंशाइया है। क्या है? इंशाइया। इंशाइया किसे कहते हैं, इंशाइया में क्या क्या चीज़ें ज़रूरी होती है, ये हर एक चीज़ मैं आप लोगों को ठीक इसके पहले वाले वीडियो यानी कि चैप्टर नंबर 4 में पढ़ा चुकी हूँ। चैप्टर नंबर 4 का नाम ही था इंशाइया क्या है। वहाँ पर डीपली मैं आप लोगों को बताई हूँ कि इंशाइया किसे कहते हैं। तो अगर आप लोग चैप्टर 4 पढ़े हैं तो आप लोगों को पता होगा कि इंशाइया क्या है और किसे कहते हैं और इंशाइया में क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए। तो उसी तरह ये चैप्टर क्या है, एक इंशाइया है। और चलिए सबसे पहले Ahmad Jamaal Pasha यानी कि इस चैप्टर के मुसन्निफ़ के बारे में जान लेते हैं। हिजरत नाम के चैप्टर के राइटर मुसन्निफ़ कौन है? Ahmad Jamaal Pasha. याद रखना है, चैप्टर के साथ साथ राइटर का नाम याद रखना तो 100% ज़रूरी है, 100 नहीं 200% ज़रूरी है, ठीक है। तो किसी भी परिस्थिति में अगर आप लोग चैप्टर पढ़ रहे हैं तो चैप्टर के साथ साथ उसके राइटर का नाम याद ज़रूर रखें। तो हिजरत नाम के चैप्टर के राइटर मुसन्निफ़ है Ahmad Jamaal Pasha. इनकी पैदाइश हुई थी 1929 ईस्वी में इलाहाबाद का मोहल्ला खुलदाबाद में। कहाँ? इलाहाबाद का मोहल्ला, एक खुलदाबाद नाम का मोहल्ला है, वहाँ पर इनकी पैदाइश हुई थी 1929 में। इनके दादाजी का नाम था नज़फ़ अली और इनके वालिद यानी कि पिताजी का नाम था शजाअत हुसैन। क्या नाम था? शजाअत हुसैन। शजाअत हुसैन जो है ना वो दो शादी किए थे। पहली शादी हुई और फिर इन्होंने दूसरी भी शादी की थी। दूसरी बीवी का नाम था सरवरी खातून। और 1940 में इलाहाबाद से लखनऊ आकर अमीनाबाद के कच्चे आता में मकान खरीदा। देखिए आराम से समझिए, शजाअत हुसैन जो है ना, जो कि Ahmad Jamaal Pasha के पिताजी हैं, इनकी दूसरी शादी हुई थी। दूसरी बीवी का नाम क्या था? सरवरी खातून। 1940 में शुजाअत हुसैन यानी कि Ahmad Jamaal Pasha के पिताजी जो हैं वो इलाहाबाद से लखनऊ आ गए, यानी कि इलाहाबाद में Ahmad Jamaal Pasha की पैदाइश हुई थी, यानी कि इलाहाबाद में ये लोग रहते थे, लेकिन 1940 में ये इलाहाबाद को छोड़ करके कहाँ चले आए? लखनऊ चले आए, यानी कि ये लोग भी हिजरत किए हैं। क्या बात है, शुजाअत हुसैन और फिर Ahmad Jamaal Pasha, इनके परिवार वाले भी क्या किए हैं? हिजरत किए हैं, लखनऊ, इलाहाबाद को छोड़कर लखनऊ में आ गए, यानी कि इनका भी हिजरत हुआ है। ठीक है, तो ये हिजरत करके कहाँ आ गए? लखनऊ में। ठीक है, लखनऊ आकर अमीनाबाद के कच्चे अहाते में इन्होंने मकान, मकान अपना घर खरीद लिया। ठीक है, कहाँ पर? कच्चा अहाता में। ठीक है, याद रखना जरूरी है, ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है हर एक एक पॉइंट जहाँ पर मैं आप लोगों को नोक करती हूँ ना, वो हर एक एक पॉइंट आप लोगों को याद कर लेना है। अमीनाबाद के कच्चे अहाते में इन्होंने मकान खरीद लिया और उस मकान का नाम, उस मंजिल का नाम रखा गया सरवरी मंजिल। यानी कि शुजाअत हुसैन जो है ना, वो अपनी दूसरी बीवी सरवरी खातून के नाम पर ही अपने मकान का नाम रख दिया सरवरी मंजिल। सरवरी खातून नाम था बीवी का और अपने घर का नाम क्या रख दिए? सरवरी मंजिल। ठीक है, ये याद रखना ज़रूरी है। आगे बढ़ते हैं। Ahmad Jamaal Pasha जो है ना, 1950 में कोइंस हाई स्कूल लखनऊ से मैट्रिक का इम्तहान पास किए थे। 1953 में क्रिश्चियन कॉलेज से इंटरमीडिएट का इम्तहान पास किए थे। 1956 में लखनऊ यूनिवर्सिटी से बीए का एग्ज़ाम पास किए थे और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से इन्होंने एमए का भी इम्तहान पास किया था, एमए भी किए थे। तो ये सारा चीज़ आप लोगों को डिटेल्स याद रखना है, ये शिक्षा कहाँ से हासिल किए थे, ये हर एक चीज़ ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है कि Ahmad Jamaal Pasha जो है इंटरमीडिएट कहाँ से, कि, किस कॉलेज से किए, ऑप्शन में दिया रहेगा क्रिश्चियन कॉलेज, तो आप लोग को टिक कर देना होगा। या फिर क्वेश्चन इस तरह से भी पूछ सकता है कि Ahmad Jamaal Pasha जो है ना वो बीए किस साल की है, तो ऑप्शन में दिया रहेगा 1956। तो इस तरह कहीं से भी क्वेश्चन घुमाकर पूछ सकता है। तो हर एक एक पॉइंट जो मैं आप लोगों को बता रही हूँ और बोर्ड पर लिख दी हूँ, हर एक हर एक एक पॉइंट आप लोगों को माइंड में फिट रहना चाहिए, हर एक एक चीज़ आप लोगों को याद रहना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। 1957 में झलक बुक डिपो अलीगढ़ ने उनकी किताब मिजाज के लतीफ़े शाये किया, यानी कि प्रकाशित हुआ। इनकी किताब का नाम क्या था? मिजाज के लतीफ़े। ये मिजाज के लतीफ़े कहाँ से शाये हुआ? तो झलक बुक डिपो अलीगढ़ से। ये इस बार क्वेश्चन पूछ दिया था, अभी हाल में 12th class के बोर्ड एग्जाम हुआ ना, तो उसमें क्वेश्चन पूछ दिया था कि Ahmad Jamaal Pasha का किताब मिजाज के लतीफ़े कहाँ से शाये हुआ, और ऑप्शन में दिया था झलक बुक डिपो, तो याद रखना है। और उन्नीस सौ सत्तावन में प्रकाशित हुआ था ये किताब। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एमए करने के बाद लखनऊ वापस आकर महानामा अवध पंच का इजरा किया। Ahmad Jamaal Pasha जो है ना, एमए जब कर लिए, कब किए थे एमए?
अच्छा, एमए का, एमए कब की ये नहीं लिखा गया है, सिर्फ उन्नीस सौ छप्पन में बीए किए थे, ठीक है, और एमए करने का इनका साल नहीं लिखा गया है, बट कोई दिक्कत नहीं है। एमए करने के बाद लखनऊ ये वापस आ गए Ahmad Jamaal Pasha, और लखनऊ वापस आकर इन्होंने क्या किया, एक माहनामा यानी कि मंथली मैगज़ीन जिसका नाम था अवध पंच, इसका इसकी शुरुआत कर दी, ठीक है। और उन्नीस सौ इकसठ में कौमी आवाज़ शोबा अदालत में शामिल होकर जुलाई उन्नीस सौ छिहत्तर तक वाबस्ता रहे, यानी कि उन्होंने अवध पंच नाम का एक मंथली मैगज़ीन की शुरुआत कर दी। यहाँ से क्वेश्चन पूछ देता है कि Ahmad Jamaal Pasha ने किस माहनामा का इजरा किया, ऑप्शन में दिया रहेगा अवध पंच, इसको भी याद रखना है। उन्नीस सौ इकसठ में क्या हुआ कि Ahmad Jamaal Pasha जो है ना, कौमी आवाज़ नाम का एक शोबा अदालत था, यानी कि एडिटोरियल डिपार्टमेंट था, कोई डिपार्टमेंट था, तो वहाँ पर कौमी आवाज़ नाम का, याद रखिएगा, शोबा अदालत का क्या नाम था, कौमी आवाज़। तो इस कौमी आवाज़ नाम के डिपार्टमेंट में Ahmad Jamaal Pasha जो है ना जॉब करने लगे, वहाँ पर जाकर शामिल हो गए और उन्नीस सौ छिहत्तर तक, उन्नीस सौ छिहत्तर तक वो वही कौमी आवाज़ नाम के डिपार्टमेंट में ही संबंधित रहे, मतलब वहीं पर काम करते रहे इसी कौमी आवाज़ नाम के डिपार्टमेंट में। कब तक? उन्नीस सौ छिहत्तर तक, याद रखना है। ये मार्कर क्यों नहीं चल रहा है, उन्नीस सौ छिहत्तर तक, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। उन्नीस सौ छियासठ में ही दूसरे Ahmad Jamaal Pasha की दूसरी शादी हुई थी। अब ऐसा नहीं है कि ये अपने पिताजी को देख देख कर दूसरी शादी की, ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। कोई परिस्थिति आ गई होगी जिसकी वजह से Ahmad Jamaal Pasha को दूसरी शादी करनी पड़ी। तो इनकी दूसरी बीवी का नाम क्या था? सरवर जहाँ। देखिए, इनके पिताजी जो दूसरी शादी किए थे तो इनके पिताजी की दूसरी बीवी का नाम था सरवरी खातून, और उसी से मिलता जुलता नाम है इनके बेटे यानी कि Ahmad Jamaal Pasha की दूसरी बीवी का नाम सरवर जहाँ। सरवरी खातून इनके पिताजी के दूसरी बीवी का नाम, और इनके दूसरी बीवी का नाम है सरवर जहाँ। याद रखिएगा, Ahmad Jamaal Pasha की दूसरी शादी हुई किससे? सरवर जहाँ से, यानी कि इनकी दूसरी बीवी का नाम सरवर जहाँ है, जो कि ये आगे चलकर सरवर जमाल के नाम से मशहूर हो गई, क्योंकि Ahmad Jamaal Pasha बहुत ज़्यादा फेमस हुए, इसी वजह से इनकी बीवी भी किस नाम से मशहूर हो गई? तो सरवर जमाल से। ऐसा होता है, ठीक है। अगर खुद ये फेमस होंगे तो इनकी वाइफ तो साथ में फेमस होगी ना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। उन्नीस सौ छिहत्तर में ही ज़की आफाक इस्लामिया कॉलेज में उर्दू लेक्चरर की मुलाजमत मिल गई। देखिए, हुआ ये कि उन्नीस सौ इकसठ से लेकर उन्नीस सौ छिहत्तर तक तो Ahmad Jamaal Pasha कौमी आवाज़ नाम के डिपार्टमेंट में काम कर रहे थे। उन्नीस सौ छिहत्तर तक ये संबंधित रहे इस डिपार्टमेंट से, मतलब उन्नीस सौ छिहत्तर तक ये क्या किए, काम किए थे इस डिपार्टमेंट में। और फिर उन्नीस सौ छिहत्तर में ही ये मुस्तक़िल क़याम के खातिर, याद रखिएगा, मुस्तक़िल क़याम के खातिर यानी कि स्थायी निवास के लिए जो है ना, हमेशा रहने के लिए ये अपने ससुराल सिवान चले आए थे। कब? उन्नीस में ही, याद रखिएगा, ये मैं लिखना भूल गई। तो उन्नीस सौ छिहत्तर में ही मुस्तकिल क़याम के खातिर यानी कि हमेशा रहने के लिए अपने ससुराल सिवान चले आए थे, बिहार का सिवान, ठीक है। और और सिवान में ही उन्नीस सौ छिहत्तर में ही इनको क्या हो गया, ज़किया आफाक इस्लामिया कॉलेज में उर्दू लेक्चरर की मुलाजमत मिल गई। यानी कि सिवान में जो कॉलेज है ज़किया आफाक कॉलेज, जिसको शॉर्टकट में कहा जाता है जेड ए इस्लामिया कॉलेज, ठीक है, आप लोगों को पता होगा सिवान में है, ठीक है। तो जेड ए इस्लामिया कॉलेज सिवान में इनको क्या मिल गया, उर्दू लेक्चरर की मुलाजमत मिल गई, जॉब मिल गई और उस कॉलेज में वो जॉब करना स्टार्ट कर दिए। जब वो नौकरी कर रहे थे उस कॉलेज में तो 28 सितंबर उन्नीस सौ सतासी ईस्वी को दौरान मुलाजमत ही दिल का दौरा पड़ने से पटना में उनका इंतकाल हो गया। 28 सितंबर उन्नीस सौ सतासी, अट्ठाईस सितंबर उन्नीस सौ सतासी को ही दौरान मुलाजमत यानी कि नौकरी करने के दौरान ही उनको क्या हुआ, दिल का दौरा पड़ा और दिल का दौरा पड़ने की वजह से वो पटना में ही इंतकाल कर गए, ठीक। अब आगे देखिए हुआ क्या, उन्नीस सौ छियासी में गालिब एकेडमी ने सागर सूरी गालिब अवार्ड से अवार्ड भी अता किया था। मतलब ये कि जब Ahmad Jamaal Pasha की मौत हुई थी उन्नीस सौ सतासी में, तो ठीक मौत से एक साल पहले उन्नीस सौ छियासी में ही Ahmad Jamaal Pasha को गालिब एकेडमी की तरफ से सागर सूरी नाम का गालिब अवार्ड मिल चुका था। और क्यों मिला था ये अवार्ड, क्यों मिला था Ahmad Jamaal Pasha को, याद रखिएगा, तंज़ व ज़राफ़त का इनका ख़ास मैदान था। तंज़ व ज़राफ़त, ज़राफ़त Ahmad Jamaal Pasha जो है ना, ये तंज, इनका तंज़ व ज़राफ़त यानी कि हंसी मजाक वाले किताबें जो है ना सबसे ज़्यादा लिखा करते थे, कमेंट वाले, हंसी मजाक वाले, ठीक है। तो इसी वजह से तंज़ व ज़राफ़त की वजह से इनको ये सागर सूरी नाम का गालिब अवार्ड मिला था। याद रखना है, क्वेश्चन पूछ देता है कि Ahmad Jamaal Pasha को सागर सूरी गालिब अवार्ड क्यों मिला, ऑप्शन में दिया रहेगा तंज़ व ज़राफ़त, आप लोगों को टिक कर देना होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इनकी अहम किताबों का नाम आप लोगों के बुक में दिया गया है, सभी किताबों का नाम मैं लिख दी हूँ, एक दो छूट गया होगा, लेकिन जो इम्पोर्टेंट है सारा का सारा, जितना भी इम्पोर्टेंट किताब का नाम है मैं यहाँ पर लिख दी हूँ। चलिए देख लेते हैं। सबसे पहला है अंदेशा सहर, ये Ahmad Jamaal Pasha का लिखा हुआ मशहूर किताब है अंदेशा सहर। उसके बाद है सितम एजाद, लज़्ज़त आज़ार, मज़ामीन पाशा, चश्मे हैरां, पत्तियों पर छिड़काव, ज़राफ़त और तनक़ीद, उर्दू के चार मज़ाहिया शायर, फ़न लतीफ़ गोई, मुल्ला नसरुद्दीन के लतीफ़े, मिजाज के लतीफ़े, शौकत थानवी की मज़ाहिया सहाफ़त, दुनिया की लोक कहानियाँ, हजवियात मीर और गालिब से माजरत के साथ। तो इतने सारे किताबों का नाम मैं लिख दी हूँ जो कि Ahmad Jamaal Pasha द्वारा लिखा गया है ये सभी किताब, ठीक है। इन सभी किताबों का नाम याद रखिएगा, क्योंकि यहाँ से पता है किस किस तरह क्वेश्चन पूछता है कि अहमद दर्ज ज़ैल में से Ahmad Jamaal Pasha की लिखी हुई कौन सी किताब नहीं है, और इसमें से किसी तीन चार ऑप्शन रहता है ना, तो इन सभी किताबों में से किसी तीन किताब का नाम तीन ऑप्शन में दे देगा और एक ऐसे किताब का नाम देगा जो कि Ahmad Jamaal Pasha द्वारा वो किताब नहीं लिखा गया है और उसी को टिक करना रहेगा। यानी कि आप लोग को पहचानना रहता है कि Ahmad Jamaal Pasha द्वारा लिखी हुई कौन सी किताब नहीं है चार ऑप्शन में से, और जो Ahmad Jamaal Pasha द्वारा नहीं लिखी रहती है किताब उसको आप लोग को टिक कर देना है बस। तो यहाँ से तो ये सारा किताब का नाम आप लोगों को पता रहेगा, आप लोग याद रखे रहेंगे तभी तो आप लोगों को पता चलेगा ना कि Ahmad Jamaal Pasha द्वारा लिखा गया कौन सा किताब है और कौन नहीं है, ठीक। तो ये इतना इंपॉर्टेंट है और सारा डिटेल्स में मुसन्निफ़ यानी कि Ahmad Jamaal Pasha के बारे में आप लोगों को बता दी, जितना भी आप लोगों के बुक में डिटेल्स दिया गया था हर एक चीज़। अब हम लोग इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लोग यहाँ तक ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट, फिर मैं आप लोगों को आगे इस चैप्टर को स्टार्ट करके बहुत ही अच्छे तरीके से इसको हम लोग पढ़ेंगे और अच्छे तरीके से एकदम मस्त ज़बरदस्त तरीके से इसका एंड करेंगे, ठीक है। ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए हम लोग चैप्टर को स्टार्ट करते हैं और फटाफट इसको समझकर कंप्लीट कर लेते हैं। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता दूं कि अगर आप लोगों को लग रहा है कि मैं धीरे धीरे बोल रही हूं तो आप लोग फास्ट भी कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों का कमेंट आता है कि धुंधला दिखाई दे रहा है, बोर्ड पर बड़ा बड़ा लिखिए। लिखा तो इतना ही, लिखती तो मैं इतना ही पर हूँ, बस आप लोगों को धुंधला इसलिए दिखाई देता है क्योंकि आप लोगों का जो क्वालिटी है वो लो है। आप लोग इस वीडियो को क्वालिटी को बढ़ा लें, चार सौ अस्सी पिक्सल नहीं तो सेवन ट्वेंटी पिक्सल में कर कर देखेंगे, एकदम साफ साफ और क्लियर दिखाई देगा। ये जो मैं नुक्ता बिंदु वगैरह डाली हूँ ना, ये भी दिखाई देने लगेगा। बस आप लोग क्वालिटी बढ़ा लीजिए या फिर आप लोग जूम भी कर सकते हैं। देखिए यूट्यूब ने सभी तरह के फीचर्स अवेलेबल रखा है। इसी वीडियो के कोने में थ्री डॉट दिखाई दे रहा होगा, वहाँ पर थ्री डॉट पर आप लोग क्लिक करेंगे ना तो क्वालिटी बढ़ाने का ऑप्शन आता है। वहाँ पर चार सौ अस्सी नहीं तो सेवन ट्वेंटी पिक्सल में कर कर देखिए, एकदम साफ और क्लियर दिखाई देगा। अगर आप लोग को लग रहा है कि मैं धीरे धीरे बोल रही हूँ तो आप लोग स्पीड बढ़ा भी सकते हैं। स्पीड का बढ़ाने और घटाने दोनों का ऑप्शन आता है। तो आप अगर आप लोग को लग रहा है कि मैं बहुत ज़्यादा स्पीड बोल रही हूँ तो घटा भी सकते हैं, और अगर आप लोग को लग रहा है कि मैं बहुत ज़्यादा धीरे बोल रही हूँ, स्लो बोल रही हूँ, तो आप लोग बढ़ा भी सकते हैं। सभी तरह का फीचर्स है, यूज़ कीजिए। और जूम भी कर सकते हैं, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा जूम कर सकते हैं और देख सकते हैं क्या क्या लिखा गया है बोर्ड पर, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो ये चैप्टर एक इंशाइया है, यानी कि इस इंशाइया के लिखने वाले जो लेखक है वो क्या कहलाएंगे, इंशाइया निगार कहलाएंगे। तो क्वेश्चन किसी भी तरह से पूछे आप लोग को एकदम सही आंसर टिक करना है। अगर क्वेश्चन पूछे कि हिजरत नाम के चैप्टर के मुसन्निफ़ कौन है तो आप लोग Ahmad Jamaal Pasha लगा देंगे, ठीक है। लेकिन अगर क्वेश्चन इस तरह से पूछ दे कि हिजरत नाम के इंशाइया के इंशाइया निगार कौन है, तब आप लोग क्या लगाएंगे, तो भी आप लोग Ahmad Jamaal Pasha ही टिक करेंगे, क्योंकि ये एक इंशाइया है चैप्टर और लिखने वाले कौन है, Ahmad Jamaal Pasha. और चैप्टर नंबर फोर इंशाइया क्या है नाम का चैप्टर जब मैं आप लोग को पढ़ा रही थी तो वहाँ पर बताई थी कि जो इंसान इंशाइया लिखता है उसको इंशाइया निगार कहते हैं। तो इस इंशाइया को किसने लिखा है, Ahmad Jamaal Pasha ने लिखा है, यानी कि Ahmad Jamaal Pasha इंशाइया निगार हो गए। ये बताने का मकसद ये था मेरा कि जब भी, भी जिस तरह से भी गोल गोल घुमाकर जिस तरह से भी क्वेश्चन पूछे आप लोग के एग्जाम में, आप लोग एकदम सही सही आंसर टिक करके आए, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा, मुसन्निफ़ या फिर इंशाइया निगार दोनों Ahmad Jamaal Pasha ही है, ठीक है।
अब इस चैप्टर को फटाफट स्टार्ट करते हैं। देखिए, हिजरत का मतलब तो आप लोग समझ ही गए, माइग्रेशन यानी कि एक जगह को छोड़कर दूसरी जगह जाना। स्टार्टिंग में बात की है Ahmad Jamaal Pasha बंजारों के बारे में। बंजारा को खाना बदोश भी कहते हैं और इनको घुमक्कड़ भी कहा जाता है। किसे कहते हैं बंजारा? तो बंजारा वो लोग होते हैं जिनका घर स्थायी नहीं होता, वो अपना घर साथ में लेकर घूमते रहते हैं और जो जगह अच्छा लगा वहाँ पर अपना टेंट यानी कि डेरा डाल देते हैं और टेंट तान कर वहाँ पर रहना स्टार्ट कर देते हैं। चार पाँच दिनों तक रहते हैं। जब वहाँ का इन्वायरमेंट, वहाँ का पर्यावरण जो है उनके लिए अच्छा नहीं लगता है, जब लगता है कि अब यहाँ पर किसी चीज़ की कमी है या फिर वहाँ का इन्वायरमेंट उनके लिए प्रतिकूल हो जाता है, तब फिर उस जगह को छोड़ देते हैं। उस जगह को टाटा बाय बोलकर फिर से घूमने के लिए निकल जाते हैं। रास्ते में चलते रहते हैं, घूमते रहते हैं, घूमते रहते हैं और फिर रास्ते में कोई एक अच्छा जगह दिखाई देगा, फिर वहाँ पर अपना टेंट डाल देते हैं, यानी कि डेरा डालकर फिर से वहाँ पर रहना स्टार्ट कर देते हैं और फिर वहाँ पर चार पाँच छः दिन तक रहते हैं। और फिर अगर उनको लगा कि यहाँ पर किसी चीज़ की कमी हो गई है या फिर उनके लिए इन्वायरमेंट प्रतिकूल हो गया है, तो फिर उस जगह को छोड़कर टाटा बाय बोलकर फिर घूमने निकल जाते हैं और फिर रास्ते में जो जगह दिखाई दिया वहाँ पर अपना टेंट डाल देते हैं। मतलब ये अपना घर साथ में लेकर घूमते रहते हैं और जो जगह अच्छा लगता है वहाँ पर टेंट डाल देते हैं और रहना स्टार्ट कर देते हैं। तो बोल रहे हैं Ahmad Jamaal Pasha कि मैं बंजारों यानी कि खाना बदोश की बस्ती को रेलवे स्टेशन के नज़दीक देखा। Ahmad Jamaal Pasha यानी कि जो इंशाइया निगार है वो खाना बदोश बंजारों की बस्ती को कहाँ देखे? तो रेलवे स्टेशन के नज़दीक देखे। तो Ahmad Jamaal Pasha यानी कि इंशाइया निगार जो है ना, लिखे हैं इस चैप्टर में और बता रहे हैं कि रेलवे स्टेशन के नज़दीक बंजारों यानी कि खाना बदोश की बस्ती को मैं देखा और उस बस्ती में बच्चे, बूढ़े, जवान, औरत, मर्द सभी लोग थे। औरतें टोकरियाँ बुन रही थी, लड़के अपना करतब दिखा रहे थे, लड़कियाँ भी थी, मतलब सभी लोग अपने अपने काम में बिजी थे, व्यस्त थे। खाना भी बन रहा था, खाना भी पक रहा था और जिस चूल्हे पर खाना पक रहा था उस चूल्हे के चारों तरफ कुत्ते और बिल्ली मोर्चा लगाए हुए बैठे थे कि कब खाना पकेगा और कब हमारे पेट में जाएगा, ठीक है ना। तो ये तरह तरह की बातें थी जो है ना Ahmad Jamaal Pasha इस चैप्टर में बता रहे हैं। और इंशाइया निगार को यानी कि Ahmad Jamaal Pasha को उन बंजारों की बस्ती में ज़िंदगी की एक अजीब सी चहल पहल दिखाई देती है। उस बंजारों की बस्ती में इनको ज़िंदगी की मासूमियत नज़र आती है और इसीलिए इंशाइया निगार इन बंजारों की बस्ती को दिन में दो तीन बार देखने के लिए ज़रूर जाते हैं। घूमते घूमते दो तीन चक्कर ज़रूर लगाते हैं, मतलब दिन में दो तीन बार ज़रूर देखते हैं उन बंजारों की बस्ती को। लेकिन एक दिन ऐसा हुआ कि Ahmad Jamaal Pasha जब उन खाना बदोश यानी कि बंजारों की बस्ती को देखने के लिए गए तो क्या देखते हैं कि वो सभी बंजारे अपना अपना बोरिया बिस्तरा बांध लिए हैं। सामान जितना भी सामान था सब तैयार करके एक जगह से इकट्ठा करके और खच्चरों पर लाद दिए हैं। अब उस जगह को वो छोड़कर जा रहे हैं।
तो ये देखकर इंशाइया निगार को मतलब दिल पर लगा ये बात कि देखो ये जो है ना खाना बदोश इस जगह पर कुछ दिन से रह रहे थे, लेकिन अब इनको लगा कि हमें इस जगह को छोड़कर जाना चाहिए, तो सभी सामान को बांध लिए हैं, खच्चरों पर लाद लिए हैं, अपना बोरिया बिस्तरा बांध लिए हैं और इस जगह को छोड़कर जाने पर इनके चेहरे पर खुशी नहीं है बल्कि उदासी छाई हुई है। मतलब उस जगह को छोड़कर जा रहे हैं बंजारे, तो इस वजह से उनके चेहरे पर उदासी छाई हुई है कि वो इस जगह को छोड़कर जा रहे हैं। और ये फैक्ट है, इंसान जिस जगह पर बहुत दिनों से रह रहा होता है ना, उस जगह से उसका लगाव हो जाता है, वो जगह उसके लिए प्रिय हो जाता है। और जब उस जगह को छोड़कर जाता है ना, तो उसको बिल्कुल भी उस जगह को छोड़कर जाने का मन नहीं करता है, उसके चेहरे पर उदासी छा जाती है। और वही चीज़ इन बंजारों के साथ हो रहा था। बंजारे उस जगह को छोड़कर जा रहे थे, हालांकि वो बहुत दिनों से, कुछ दिनों से रह रहे हैं, 10-15 दिनों से रह रहे थे, लेकिन 10-15 दिन में उनको उस जगह से लगाव हो गया था और इसीलिए जब उस जगह को छोड़कर जा रहे थे ना, तो उनके चेहरे पर उदासी और गम दिखाई दे रहा था। ठीक है, तब Ahmad Jamaal Pasha सोच रहे थे कि देखो इन बंजारों, इन खाना बदोशों के लिए हर मुल्क मुल्क मास्त होता है, यानी कि हर मुल्क अपना मुल्क होता है। बंजारों के लिए हर मुल्क अपना मुल्क होता है, जिस देश में चाहे उस देश में वो लोग जा सकते हैं और जो जगह उनको अच्छा लगता है उस जगह पर अपना टेंट तान देते हैं, डेरा डालकर वहीं पर रहना स्टार्ट कर देते हैं। इसीलिए बोल रहे हैं Ahmad Jamaal Pasha कि बंजारों के लिए हर मुल्क मुल्क मास्त होता है, यानी कि हर मुल्क अपना मुल्क होता है, वो जिस जगह पर चाहें वहाँ पर रह सकते हैं, कोई रोकने टोकने वाला नहीं है। ठीक है, मुहज़्ज़ब इंसान खाना बदोश के मामले में बहुत कमज़ोर है। मुहज़्ज़ब यानी कि हम लोग जो सभ्य इंसान हैं, जो समाज में रहते हैं, ये मुहज़्ज़ब इंसान जो है ना खाना बदोश के मामले में बहुत कमज़ोर है, क्योंकि हम लोग अपनी ज़िंदगी में, ज़िंदगी आधी ज़िंदगी तो सबसे पहले पैसे कमाने में और घर बनवाने में ही गुजार देते हैं, और तब जो आधी ज़िंदगी बचती है तो उस घर में रहना शुरू करते हैं, उस घर में रहते हैं, और जो भी हम लोग पैसा कमाए रहते हैं वो पैसा हम लोग आधी ज़िंदगी को गुजारने में उड़ा देते हैं। लेकिन ये जो खाना बदोश होते हैं ना, ये अपना घर ही साथ में लेकर घूमते रहते हैं, जो जगह अच्छा लगा वहीं पर अपना टेंट डाल दिया और वहीं पर रहना स्टार्ट कर दिए। सोचिए, और इनके लिए कोई भी काम मुश्किल नहीं होता है, ये मिलकर रहते हैं, इनका एक बस्ती होता है, मतलब खाना बदोश का एक बस्ती, और ये साथ में चलते रहते हैं। और जो काम खाना बदोश कर सकते हैं ना, वो हम मुहज़्ज़ब यानी कि सभ्य इंसान नहीं कर सकते, समाज में रहने वाला इंसान नहीं कर सकता है। जो काम खाना बदोश कर सकते हैं, ये सभी लोग एक साथ मिलकर काम करते हैं। और हम इंसान की सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो यही है कि हम एक दूसरे से ईर्ष्या करते हैं। इंसान ही दूसरे इंसान से अब आजकल ईर्ष्या करने लगा है। सबसे ज़्यादा इंडिया में ना अब ईर्ष्या देखा जा रहा है, जलनशीलता। ठीक है, किसी भी तरह एक दूसरे का टांग खींचकर पीछे कर दो और ख़ुद आगे निकलने की रेस में सभी लोग दौड़ पड़े हैं। क्या बताया जाए।
और ये भी प्रॉब्लम है ना कि हम इंसान जो है ना आधी ज़िंदगी तक पैसा कमाते हैं और घर बनवाते हैं। ज़िंदगी की आधी उम्र तक हम लोग पैसा कमाते हैं, घर बनवाते हैं, और बची जो आधी ज़िंदगी, उसी पैसे को जो आधी ज़िंदगी में हम लोग पैसा कमाए रहते हैं, उसी पैसे को आधी ज़िंदगी में हम लोग खर्च कर देते हैं। शरीर में तरह तरह की बीमारियां हो जाती हैं। जब शरीर में बीमारियां होंगी, अब आजकल तो नई नई बीमारियां पनप रही है, किसी का ट्यूमर हो जा रहा है, किसी का पथरी हो जा रहा है, किसी को किसी चीज़ का प्रॉब्लम, किसी को किसी चीज़ का प्रॉब्लम। तो आधी ज़िंदगी तक जो पैसा कमाया रह रहा है, बस आधी ज़िंदगी में उसी पैसे को खर्च करते रहो अपने शरीर में ही। ये हो रहा है इंसान के साथ आजकल। चलिए आगे बढ़ते हैं। खाना बदोश का घर और धंधा बच्चे के रेत के घर के मानंद है। इंशाइया निगार बोल रहे हैं कि ये जो खाना बदोश होते हैं ना, इनका घर और धंधा मासूम बच्चे के रेत के घर के मानंद है। यानी कि एक जो बच्चा होता है रेत का घर बनाता है और फिर रेत का घर भी अगर अच्छा नहीं बना तो फिर उसको तोड़ देता है, हटा देता है और फिर से बनाना स्टार्ट करता है। बिल्कुल उसी तरह खाना बदोश भी अपने घर के साथ करते हैं। वो भी जो जगह अच्छा लगा वहाँ पर घर बनाते हैं, अगर घर अच्छा नहीं बना तो फिर उसको तोड़कर हटा देते हैं और फिर नए सिरे से बनाना स्टार्ट कर देते हैं। तो इसीलिए बोले हैं इंशाइया निगार कि खाना बदोश का घर और धंधा मासूम बच्चे के रेत के घर के मानंद है। ये भी जिस तरह बच्चा रेत का घर बनाता है, बिगाड़ता है, इसी तरह ये अपना भी घर बनाते हैं और बिगाड़ते रहते हैं, ठीक है। और खाना बदोश ज़िंदगी का कुम्हार है। कुम्हार मतलब समझते हैं ना, गांव देहात में कुम्हार बोला जाता है, जो कि बर्तन वगैरह बनाते हैं, आटे की <laughs> नहीं, आटे की नहीं, मिट्टी की लोई, ठीक है ना। मिट्टी की लोई लिया जाता है और उसके बाद से चक्की चलते रहता है और मिट्टी की लोई को रखा जाता है उस चक्की पर। आप लोग देखे होंगे फिल्म वगैरह में, ठीक है। कौन सा फिल्म था मुझे याद नहीं आ रहा है, कौन सा मूवी था जिस फिल्म में सलमान खान भी थे और उसके बाद से सोनाक्षी सिन्हा भी थी, और वो चक्की चलाकर जाकर पैसे, जिसमें वो डायलॉग था कि थप्पड़ से डर नहीं लगता साहब, प्यार से लगता है। तो वो जो फिल्म था उसमें दिखाया गया है, चक्की चलाती है, लोई को रखती है और फिर बर्तन बनाती है। तो वही कुहार का काम होता है बर्तन बनाने का। वो चक्की चलते रहता है और मिट्टी की लोई को उठाते हैं और चक्की पर रखते हैं और उसको बनाना स्टार्ट कर देते हैं। और कहीं से भी टेढ़ा मेढ़ा बर्तन बन गया ना तो फिर उस लोई को उठाकर और फिर से गूंदते हैं और फिर से उस चक्की पर रखते हैं और फिर बनाना स्टार्ट कर देते हैं। बिल्कुल उसी तरह ये खाना बदोश जो होते हैं बंजारे, ये भी अपने ज़िंदगी का कुम्हार होते हैं, यानी कि ये भी अपनी ज़िंदगी का कुम्हार होते हैं। ये अपना ज़िंदगी खुद बनाते हैं, ये अपना घर खुद बनाते हैं। अगर घर बिगड़ गया तो फिर से सब कुछ उजाड़ देते हैं और फिर नए सिरे से बनाना स्टार्ट कर देते हैं। ये अपनी ज़िंदगी को खुद बनाते हैं। और एक तरह से देखा जाए ना तो ये जो बंजारे हैं समाज से कट कर बिल्कुल अलग हो चुके हैं और ऐसे अलग हुए हैं जैसे कि बड़े भाई के मुकाबले छोटा भाई।
कोई भी मतलब शहर के लोग, गांव देहात के लोग, कोई भी इसकी मतलब बंजारों की रिस्पेक्ट नहीं करता है। ये घूमते रहते हैं, ये अपना समाज बना चुके हैं। हम सभी इंसान के समाज से बिल्कुल अलग ये हो गए हैं बंजारे, ये अपना एक समाज बना चुके हैं। आगे बढ़िए, अब यहाँ से बात आ रही है हिजरत की। हिजरत इंसान, हिजरत तो इंसान की शिरस्त में है, यानी कि बोला जा रहा है कि हर इंसान को हिजरत करना है। हिजरत तो इंसान की फितरत में है। हम लोग पहली हिजरत कर चुके हैं जो कि जन्नत से इस सरज़मीन तक का है। हम लोग जन्नत से इस सरज़मीन पर आए हैं, यानी कि पैदा हुए हैं, तो ये हमारी पहली हिजरत हो चुकी है। सभी इंसान पहला हिजरत कर चुका है। और अल्लाह ताला का भी हुक्म हुआ था कि जाओ मेरी बनाई हुई दुनिया पर आबाद हो जाओ। और सबसे पहली हिजरत किसने की थी? तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने, ठीक है। और तब उसके बाद से हम सभी इंसान जन्नत से इस सरज़मीन तक का हिजरत किया और इस ज़मीन पर आकर आबाद हो गए, ठीक है ना। तो हिजरत इंसान की सिरस्त में है और हम सभी इंसान पहली हिजरत कर चुके हैं। अब अपनी ज़िंदगी में हिजरत करें या फिर ना करें, मैं तो बहुत ज़्यादा हिजरत की हूँ, आप लोग हिजरत किए हैं कि नहीं अपनी ज़िंदगी में, कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो जिसका सिलसिला तो जन्नत से शुरू होता है, वही बोला गया है कि हिजरत का सिलसिला जो है ना जन्नत से शुरू होता है और इंसान अपनी ज़िंदगी में हिजरत करते रहता है। हिजरत तो एक फ़र्ज़ है जिसे अव्वल या आखिर हर इंसान को अदा करनी है। हम लोग पहली हिजरत कर चुके हैं और अगर हम अपनी ज़िंदगी में हिजरत करें या ना करें, हिजरत करने से चूक भी जाते हैं ना, तो आखिरी हिजरत से नहीं बच सकते हैं। और पता है आखिरी हिजरत कौन सा है? वो है मौत। आप लोग सुने हैं ना, कुल्लो नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत। हर इंसान को, हर जानदार को, जिसमें जान हो, प्राण हो, हर जानदार को मौत का मज़ा चखना है। और हम लोग आखिरी हिजरत से नहीं बच सकते हैं जो कि मौत है, और मौत जो कि सरज़मीन से तक से जन्नत तक का है, मतलब बिला आखिर जन्नत तक का है। हम नहीं जानते कि इंसान के मरने के बाद कौन इंसान जन्नत में जाएगा, कौन जहन्नुम में जाएगा, लेकिन जहन्नुम में सज़ा काटने के बाद अंततः बिला आखिर जन्नत में ही ना जाएगा। तो वही मैं बोल रही हूँ कि इंसान अगर हिजरत करने से चूक भी जाता है तो आखिरी हिजरत मौत से नहीं बच सकता है, जो कि इस सरज़मीन से जन्नत तक का है, अंततः बिला आखिर जन्नत तक का है, ठीक है। तो ये बात लिखा गया है आप लोग इस चैप्टर में, इंशाइया निगार बताए हैं। अब देखिए आगे क्या लिखे हैं, मगरिब ग़ुलामी की अलामत है। मगरिब यानी कि पश्चिम को ये ग़ुलामी का निशानी बताए हैं। इसकी जानिब हिजरत तो ऐसी है जैसे आज़ाद पंछी को सोने के पिंजड़े में कैद कर दिया गया हो। यहाँ पर इंशाइया निगार बोल रहे हैं कि पश्चिम ग़ुलामी की निशानी है और पश्चिम की तरफ हिजरत करना, माइग्रेशन करना ऐसे है जैसे एक आज़ाद पंछी को सोने के पिंजड़े में कैद कर दिया गया हो। पिंजरा तो सोने का है, इस बात की खुशी है, लेकिन दुख इस बात का है, गम इस बात का है कि हम कैद तो हैं, हमारे चारों तरफ बाउंड्री तो है, पिंजड़े में हमें कैद तो कर दिया गया है। पहले हम आज़ाद थे, अब हमको कैद कर दिया गया है। यही बात बताने की कोशिश कर रहे हैं Ahmad Jamaal Pasha कि पश्चिम की तरफ जब हिजरत करेंगे, पश्चिम में कौन कौन से देश आ जाएंगे?
सऊदी अरब आ जाएगा, ईरान आ जाएगा, ओमान आ जाएगा, बहुत सारे देश हैं। और इंडिया के ज़्यादातर लोग कमाने के लिए पश्चिम की तरफ ही जाते हैं, सऊदी अरब ही जाते हैं ज़्यादातर लोग। आप देखेंगे, आप जहाँ पर रहते हैं उसके अगल बगल में या फिर आस पड़ोस में कुछ ऐसे लोग होंगे जो कि सऊदी अरब गए होंगे नौकरी करने के लिए, कमाने के लिए। तो मतलब इंडिया के लगभग लोग जो है ना हिजरत करते हैं कहाँ, पश्चिम की तरफ। तो यहाँ पर Ahmad Jamaal Pasha इंशाइया निगार बताने की कोशिश कर रहे हैं कि पश्चिम की तरफ हिजरत करना, माइग्रेशन करना ऐसे है जैसे कि आज़ाद पंछी को सोने के पिंजरे में कैद कर दिया गया हो। मतलब हम तो पश्चिम की तरफ हिजरत करके चले जाते हैं और जिस देश में जाते हैं वहाँ की सुख सुविधा तो हमें मिलती है, लेकिन हमारे चारों तरफ एक बाउंड्री होता है जिसको हम लोग पार नहीं कर सकते हैं। हम दूसरे देश में तो हिजरत करके चले जाते हैं, लेकिन वहाँ पर हमें एक बाउंड्री मिल जाता है, हमें कैद कर दिया जाता है और जिस बाउंड्री को हम पार नहीं कर सकते हैं। हमें सैलरी अच्छी मिलती है, सुख सुविधा भी अच्छा रहता है, लेकिन हम एक कैद खाने में कैदी की तरह रहते हैं। हमें उस तरह की आज़ादी नहीं मिल पाती है जिस तरह हम लोग अपने देश में रहते हैं। तो वही बात बताने की कोशिश की है और बोले हैं कि मगरिब गुलामी की अलामत है। यहाँ से क्वेश्चन पूछ देता है, याद रखिएगा ऑब्जेक्टिव में। अब लास्ट में देखिए, ये सभी बातों को लिख कर निचोड़ निकाल कर, मतलब हर एक बात को निचोड़ निकाल निकाल कर निकाल निकाल कर सभी बातों को एकदम विस्तार से बता बता कर जो है ना इंशाइया निगार लास्ट में उनको एहसास हुआ है, आखिर में इंशाइया निगार को जो है ना हिजरत में इंसानी भाईचारा और आलमी यकजहती और वसाअत का एहसास होता है। लास्ट में अंततः Ahmad Jamaal Pasha को ये एहसास होता है, यानी कि इंशाइया निगार को ये एहसास होता है कि हिजरत में इंसानी भाईचारा है। यानी कि अगर आप हिजरत करते हैं, एक जगह को दूसरी जगह छोड़ कर जाते हैं, तो वहाँ के लोगों को आप लोग जानेंगे पहचानेंगे, वहाँ के लोग आपको जानेंगे पहचानेंगे, तो इस तरह इंसानी भाईचारा बढ़ेगी, ठीक है। और आलमी यकजहती का भी एहसास होता है इंशाइया निगार को हिजरत में आलमी यकजहती यानी कि वैश्विक विस्तार का भी एहसास होता है। मतलब वैश्विक विस्तार होगा, जितना ही ज़्यादा आप हिजरत करेंगे, एक जगह को दूसरी जगह छोड़ कर जाएंगे, ठीक है, वहाँ के लोगों को जानेंगे पहचानेंगे, विस्तार होगा, आपकी आइडेंटिटी लोगों को पता चलेगी, ठीक है। और वसाअत का भी एहसास होता है इंशाइया निगार को, यानी कि एक्सपेंशन, विस्तार। जब आप जितना ही ज़्यादा हिजरत करेंगे उतना ही ज़्यादा लोग आपको जानेंगे, आप लोगों को जानेंगे, नई नई चीज़ें सीखेंगे कि हाँ यहाँ पर इस तरह होता है, इस तरह ये सिस्टम काम करता है, तरह तरह की मतलब बातों को आप जानेंगे और सीखेंगे। तो इन सभी चीज़ों का एहसास जो है ना लास्ट में Ahmad Jamaal Pasha यानी कि इंशाइया निगार को होता है और बोलते हैं कि हिजरत में इंसानी भाईचारा, आलमी यकजहती और वसाहत, ये सभी चीज़ें होती हैं। तो हर इंसान को हिजरत करना चाहिए। तो आप लोग हिजरत किए हैं कि नहीं कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और यहीं पर हो जाता है आप लोग का चैप्टर का दी एंड। I hope मैं आप लोगों को जो कुछ भी समझाई, ये चैप्टर समझाई समझ में आया होगा। Ahmad Jamaal Pasha के बारे में जितना भी डिटेल्स बताई समझ में आ गया होगा, हर एक चीज़ आप लोगों को, हर एक पॉइंट समझ में आया होगा। अगर समझ में आए तो कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ चीज़ें समझ में आ गई है। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया ना तो फटाफट लाइक कर दे। और कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड तो भी आप हमें कमेंट में लिख कर पूछ सकते हैं, हो सकेगा तो मैं अगले वीडियो में उस कन्फ्यूज़न को क्लियर कर दूँ, ठीक है। और फिर वीडियो को अभी तक शेयर नहीं किए हैं तो फटाफट शेयर कर दें अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके, दबा कर शेयर कर दें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। और उसके साथ साथ अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो और ऑल लाइव क्लास का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।